Hello friends, welcome back my YouTube channel Pari beauty parlour and silai boutique. तो फ्रेंड्स, आज की वीडियो में सीखने वाले हैं वी गले के साथ नेक डिजाइन बनाना। तो फ्रेंड्स, इसमें खास बात ये भी रहेगी कि इसमें वी गले में बैक साइड में हुक पट्टी और आई पट्टी भी लगाना बताएंगे। तो फ्रेंड्स, वीडियो को स्किप नहीं करना है, पूरा देखना है। तो फ्रेंड्स, आइए हमारे साथ वीडियो को शुरू करते हैं। इस ब्लाउज को हम अड़तीस साइज के हिसाब से बनाएंगे। तो देख सकते हो अड़तीस साइज के हिसाब से जब हमने फोर से डिवाइड किया हमारा वन भाग आएगा साढ़े नौ इंच और जो इसकी लंबाई रहेगी वो तैयार में चौदह इंच रहेगी। तो इस तरह हमने पंद्रह इंच लंबाई को लिया है, एक इंच एक्स्ट्रा में लेना है सिलाई के मार्जिन के लिए। और यहाँ देखिए शोल्डर की चौड़ाई छः इंच है और इस तरह आर्महोल की लेंथ भी छः इंच रखनी है, क्योंकि जितनी हमारी शोल्डर की चौड़ाई होती है उतनी ही आर्महोल की हम लंबाई लेते हैं। अब हम सबसे नीचे बॉटम की साइड हाफ इंच पर एक निशान लगाएंगे और उसी निशान से स्केल रखकर इस निशान को सीधा स्ट्रेट कर देंगे इस तरह से। तो फ्रेंड्स, ये मार्जिन हमने कमर पट्टी फोल्ड के लिए लिया हुआ है, क्योंकि कमर पट्टी पर हम तुरपाई नहीं करेंगे, अंडरग्राउंड सिलाई लगाएंगे। अंडरग्राउंड सिलाई के लिए हमारा हाफ इंच मार्जिन काफ़ी है। अब हम प्लेट का निशान लगाएंगे। जो हमारा फिटिंग का निशान लगा हुआ है उसी फिटिंग वाले निशान से टेप को रखकर चार इंच अंदर एक निशान लगा लेंगे। प्लेट की लंबाई साढ़े तीन इंच रखेंगे। तो इस तरह हमारी ड्राफ्टिंग हो चुकी है। अब हम गले की मार्किंग करेंगे। हमें नीचे से टेप को रखना है मार्जिन को छोड़ते हुए और तीन इंच पर निशान लगा लेना है इस तरह से। अगर हम शोल्डर से टेप को रखकर नापेंगे तो हमारे गले की लंबाई साढ़े ग्यारह इंच होगी। गले की चौड़ाई साढ़े तीन इंच रखेंगे। और अब हमें इस तरह जो हमने पॉइंट लगाए हैं उसी पॉइंट पर तिरछे में स्केल को रखकर स्ट्रेट लाइन कर देना है। तो फ्रेंड्स, यहाँ पर हम गले को थोड़ा ब्रॉड करेंगे। तो इस तरह यहाँ पर थोड़ा बाहर की साइड लगभग दो पॉइंट या हाफ इंच इसमें शेप दें कुछ इस तरह से। तो फ्रेंड्स, अगर इसको ब्रॉड में रखना हो तो इस तरह से शेप दें, अगर ना रखना हो तो जो हमने तिरछे में लाइन किया है स्केल से उसी निशान पर कटिंग कर देना है। और इस तरह हमने गले की ड्राफ्टिंग को कर लिया है। अब हम कटिंग करेंगे। तो हम कटिंग अंदर वाले निशान पर करेंगे, क्योंकि फ्रेंड्स हमें मार्जिन छोड़ना है जब हम सिलाई लगाएंगे तो सिलाई हम बाहर वाले निशान पर लगाएंगे। तो यहाँ देख सकते हो जो हमने निशान लगाया है तो उसी निशान पर हम सिलाई लगा लेंगे। और इसमें देखिए बैक साइड में हम आई हुक की पट्टी लगाएंगे। तो इस तरह हम कटिंग कर देंगे, पल्ले को ओपन कर देंगे बीच से।
अब हमें मेन फैब्रिक को राइट साइड में बिछा लेना है, सीधी साइड में बिछाना है। और इस तरह जो हमने लाइनिंग वाले पल्ले पर कटिंग की है तो इस तरह सेट कर लेंगे मेन फैब्रिक के ऊपर। तो फ्रेंड्स ध्यान रखना है, हमें मेन फैब्रिक की सीधी साइड में पल्ले को सेट करना है क्योंकि हम अंदर ग्राउंड सिलाई लगाएंगे। तो इस तरह हम पिन से अच्छे से सिक्योर कर लेंगे। तो फ्रेंड्स अगर हमारे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ फ्रेंड्स चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को ज़रूर ऑन करें, जिससे हमारे वीडियो का नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिले और हमारी सारी वीडियो आप सबसे पहले देखें। तो यहाँ पर देख सकते हो फ्रेंड्स, हमने अच्छे से पिन लगाकर पल्ले को सिक्योर कर लिया है मेन फैब्रिक के ऊपर। अगर पिन ना हो तो सुई में धागा डालकर और इसकी चारों राउंड में सिलाई लगा लें, जिससे हमारा पल्ला अच्छे से सेट हो जाए। तो देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पर जो हम सिलाई लगाएंगे वो लगभग हम हाफ इंच अंदर सिलाई लगाएंगे, इस तरह से शेप का निशान लगा देंगे। तो फ्रेंड्स यहाँ फिर से हम बताना चाहेंगे, अगर आपको ज़्यादा ब्रॉड में गला ना पसंद हो तो फ्रेंड्स जिस तरह से हमने कटिंग की है तो उसी की हम किनारे किनारे सिलाई लगा लेंगे। तो यहाँ देखिए हमने थोड़ा लगभग हाफ इंच ब्रॉड में यहाँ पर शेप को दे दिया है गले में, और जो हमने शेप का निशान लगाया हुआ है इसी पर हम सिलाई लगाएंगे। और यहाँ पर देखिए फ्रेंड्स बिल्कुल किनारे सिलाई लगानी है, बिल्कुल किनारे लगानी है। सिर्फ हम एक पैर का मार्जिन छोड़ेंगे, ज़्यादा मार्जिन नहीं छोड़ेंगे। और नीचे की साइड हमने हाफ इंच मार्जिन लिया हुआ है तो हम हाफ इंच मार्जिन को छोड़ते हुए सिलाई लगा लेंगे इस तरह से। तो यहाँ देख सकते हो हमने गले से लेकर बॉटम तक सिलाई को लगा लिया है। और इसी तरह हमें दूसरी साइड पल्ले को अटैच कर लेना है मेन फैब्रिक के ऊपर। तो देखिए बॉटम का निशान लगा हुआ है तो उसी पर हम सिलाई लगा लेंगे। पिन को निकालते जाना है और यहाँ पर हम बिल्कुल किनारे सिलाई लगाएंगे क्योंकि नहीं तो हमारी जो गले की चौड़ाई है वो कम हो जाएगी। तो हमें बिल्कुल किनारे सिलाई लगानी है। और गले की चौड़ाई में हमारा शेप का निशान लगा हुआ है तो उसी निशान पर सिलाई लगा लेंगे और पिन को निकालते जाना है। अब हमें मेन फैब्रिक की कटिंग कर देनी है इस तरह से। तो यहाँ देखिए दोनों पल्लों को हम अब अलग-अलग कर लेंगे और जो बीच का फैब्रिक है उसको कट करके निकाल देंगे। सारे पिंस को निकाल लेंगे।
अब यहाँ देखिए हल्के हल्के कट्स लगा देंगे, सिलाई बिल्कुल भी ना कटने पाए तो यहाँ अच्छे से कट्स लगाना है। बॉटम की साइड भी हम कट्स लगा देंगे। तो यहाँ पर देखिए हमारा एक्स्ट्रा फैब्रिक है तो उसको हम कट कर देंगे, उसके बाद में कट्स लगाएंगे।
और यहाँ देख सकते हो फ्रेंड्स हमारा साइड से पल्ला ओपन है, तो यहाँ से हैंड डालकर फैब्रिक को सीधा कर लेंगे पलटकर और अच्छे से पल्ले को सेट कर लेंगे। तो यहाँ देखिए हमने नोक निकालने के लिए सीजर ली हुई है। सीजर से हम अच्छे से नोक को निकालेंगे। सीजर हो या फिर कोई भी नुकीली चीज़ लेकर नोक को अच्छे से निकालें। तो फ्रेंड्स अगर आयरन लगा लें, आयरन करके गले को सेट कर लें तो और भी अच्छा रहेगा। अब हम गले के ऊपर टॉप स्टिच लगाएंगे। ये सिलाई हम बिल्कुल किनारे किनारे लगाएंगे। और यहाँ जो बॉटम साइड की सिलाई लगाएंगे उसको हम एक पैर का मार्जिन छोड़ते हुए सिलाई को लगाएंगे। तो देख सकते हो फ्रेंड्स हमारा एक साइड का पल्ला कंप्लीट है। और इसी तरह हम इस साइड पल्ले को सेट कर लेंगे जो कि हमने कर लिया है। और यहाँ पर हम गले में लेस अटैच करेंगे। तो फ्रेंड्स अगर लेस हो आपके पास तो लेस अटैच करें और यहाँ पर लेस को स्किप भी कर सकते हो। और सबसे पहले हम गले के किनारे पर एक सिलाई लगाकर लेस को अटैच करेंगे। तो यहाँ पर देखिए जो गले का एंड है तो इस निशान से हमें बिल्कुल किनारे पर मिलाकर रखना है लेस को और लगभग हाफ इंच बढ़ाकर लेस को कट करना है। देखिए नीचे तक हमें मिलाना है और तिरछे में यहाँ कट करना है हाफ इंच बढ़ाते हुए। और जो हमने लेस एक्स्ट्रा में हाफ इंच कट किया है उसको हमें अंदर की तरफ फोल्ड कर देना है इस तरह से और हमें सेट करके सिलाई लगा लेनी है। और यहाँ देखिए बिल्कुल हमें किनारे पर यहाँ पर सिलाई लगानी है नोक को बनाते हुए। और यहाँ देखिए बैक में हमें फिर से बाहर की साइड सिलाई को लगाना है। तो हमारा देखिए लेस कितने अच्छे से सेट हो गया है एक साइड का। और इसी तरह हमें दूसरे वाले पल्ले में लेस को अटैच कर लेना है। तो यहाँ देखिए फ्रेंड्स हम करके दिखाएंगे। तो आगे की साइड इस तरह लेस को सेट करके रखना है, बिल्कुल मिलाते हुए गले से हमें बिल्कुल जो हमारे गले का एंड है तो देखिए यहाँ पर अच्छे से लेस को मिला लेना है और फिंगर से यहाँ दबा लेना है। और अब देखिए लेस को छोड़ना है, जहाँ तक हमारा नीचे तक लेस जाए तो जाने देना है। और देखिए बिल्कुल हमने जो हमारा फैब्रिक है उसकी हमने स्ट्रेट निशान लगा लिया है।
और इस तरह यहाँ पर देखिए हम तिरछे में कोना बनाते हुए लेस को हाफ इंच बढ़ाकर कट करेंगे और जो हमने बढ़ाकर कट किया है उसको हम अंदर की तरफ फोल्ड कर देंगे। और देखिए गले से हमें इस तरह लेस को सेट करके रखना है, गले से हमें सेट करके रखना है, नीचे तक एकदम बिल्कुल स्ट्रेट में रखना है लेस को। और अब हमें सिलाई लगा लेनी है। तो सबसे पहले हम गले के किनारे किनारे एक सिलाई लगाकर लेस को अटैच कर देंगे इस तरह से। तो लेस में बिल्कुल भी खिंचाव नहीं करना है। और यहाँ पर देखिए फ्रेंड्स, जब हम सिलाई लगाएंगे तो हम लेस को ढीला छोड़ते हुए सिलाई लगाएंगे इस तरह से, हल्का हल्का इसको हम लूज छोड़ते हुए सिलाई लगाएंगे, खिंचाव नहीं करना है, नहीं तो हमारे जब हम लेस में दूसरी सिलाई लगाएंगे तो हमारा बहुत ही झोल आएगा। और इस तरह देखिए हमें सबसे पहले यहाँ आगे की साइड हमें इस तरह लेस को सेट करना है, नीचे तक कोना बनाना है। तो हम पहले एक सिलाई सीधी सीधी लगा देंगे, जिससे हमारा यहाँ पर देखिए आगे की साइड लेस सेट हो जाए। तो यहाँ देख सकते हो फ्रेंड्स हमारा कितना अच्छा देखिए बी से बन गया है देखिए। और अब हमें बाहर की साइड सिलाई लगा लेनी है और इस तरह बिल्कुल किनारे किनारे सिलाई को लगाएंगे और इस तरह एक्स्ट्रा लेस में कट कर देंगे। तो देख सकते हो फ्रेंड्स कितने अच्छे से हमने लेस को अटैच कर लिया है। अब हमें पल्ले को पलटकर उल्टी साइड में बिछा लेना है और डाट की सिलाई लगा लेनी है कुछ इस तरह से। और इसी तरह हम दूसरे वाले पल्ले में सिलाई लगा लेंगे। और इस तरह हमने दोनों पल्ले में प्लेट की सिलाई को लगा लिया है। अब हम इसमें आई पट्टी लगाएंगे। तो देखिए आई पट्टी की चौड़ाई हमने डबल फोल्ड में दो इंच ली। सबसे पहले इस तरह हाफ इंच नीचे की साइड पलट कर एक स्ट्रेट सिलाई लगा लेंगे। अब हम पट्टी को डबल फोल्ड कर लेंगे और इस तरह इसको पल्ले के नीचे सेट करेंगे। और आई पट्टी की चौड़ाई अपने हिसाब से रख सकते हो। तो यहाँ देख सकते हो हमने लगभग डेढ़ इंच चौड़ाई रखी हुई है। और इस तरह नीचे की साइड अच्छे से मिलाते हुए पट्टी को रखना है। और यहाँ देखिए ऊपर गले की साइड यहाँ बिल्कुल गले से पट्टी को मिलाते हुए रखना है। एक्स्ट्रा पट्टी को हम उल्टी साइड में पलट देंगे और यहाँ अच्छे से स्टिच लगा लेंगे। तो देखिए हमने आई पट्टी को लगा लिया है, कितने आसानी से आई पट्टी को लगा लिया है। और इस साइड में हम हुक पट्टी लगाएंगे। तो फ्रेंड्स हमें हुक पट्टी लगाने की कोई ज़रूरत नहीं है क्योंकि हमने लाइनिंग को अंडरग्राउंड में फोल्ड कर दिया है।
तो यहाँ देखिए हम एक पिन लगाकर और देखिए यहाँ सेट कर लेंगे। तो देख सकते हो गले का हमारा शेप। तो फ्रेंड्स इस तरह हम दो सौ बटन लेंगे और इसके ऊपर अटैच करेंगे। तो यहाँ देखिए नीचे की साइड हमने हुक लगा लिए हैं और ऊपर हमने सौ बटन लगा दिए हैं। तो देख सकते हो बैक साइड का हमारा गला कितना अच्छा लग रहा है और इसमें देखिए हुक भी लगे हुए हैं, बैक से ओपन भी है। तो देखिए इसका लुक देख सकते हो आप। तो फ्रेंड्स ये गला हमें तो बहुत अच्छा लग रहा है, लेकिन आपको कैसा लगा है कमेंट बॉक्स में हमें लिखकर बताना ज़रूर है। और अब हम इसके लिए झूमर बनाएंगे, लटकन बनाएंगे। तो देखिए लाइनिंग और मेन फैब्रिक दोनों को हमने साढ़े चार चार इंच लंबाई चौड़ाई में कट किया है और इस तरह इसको एक कॉर्नर से डबल फोल्ड कर लेंगे और यहाँ पर पिन लगा लेंगे जिससे अच्छे से हमारा फैब्रिक सेट हो जाए। अब यहाँ देखिए नीचे से टेप को रखकर साढ़े चार इंच में गुलाई देंगे और एक्स्ट्रा फैब्रिक कट कर देंगे। और यहाँ पर देखिए जो हमारा मेन फैब्रिक की उल्टी साइड हम ऊपर की तरफ कर लेंगे और इसको सेट कर लेंगे। अब हम गुलाई में इसकी सिलाई लगा देंगे इस तरह से और यहाँ ऊपर की साइड कट्स लगा देंगे। अब इसको हम पलटकर सीधा कर लेंगे और यहाँ ऊपर की साइड जो हमने सिलाई लगाई हुई है तो उसको सेट करने के लिए हम एक टॉप स्टिच लगाएंगे। अच्छे से हैंड से मेन फैब्रिक को सेट कर लेंगे और इस तरह सिलाई लगा देंगे। और इस तरह हमने फ्रिल बनाकर रख ली है। तो यहाँ पर देखिए हमने डिफरेंट कलर का फैब्रिक लिया हुआ है जिससे हमने फ्रिल बनाई हुई है। और इस तरह सबसे ऊपर हम इसको ग्रीन साइड में जो हमने फ्रिल बनाई हुई है उसको अटैच कर लेंगे इस तरह से और एक्स्ट्रा फ्रिल को हम कट कर देंगे। और अब हम लेस अटैच करेंगे, जो हमारी नीड है वो नहीं दिखेगी। और अब हम ऊपर एक सिलाई लगा लेंगे जिससे हमारा अच्छे से लेस सेट हो जाएगा। और अब यहाँ देखिए जो जिस कलर का हमारा लटकन है उसी कलर का हमने फ्रिल बनाया हुआ है तो उसको सेट करेंगे। और यहाँ पर देखिए अच्छे से सेट करना है जिससे हमारी लेस भी दिखे। और यहाँ देखिए जो हमारी फ्रिल की नीड है वो छुप जाए, इसके लिए यहाँ पर हमने लेस को अटैच किया हुआ है। तो इस तरह डबल सिलाई लगा लेंगे। तो ये झूमर बहुत ही दिखने में अच्छी लगती है। तो फ्रेंड्स इसका हमने अलग से भी वीडियो बनाया हुआ है तो उसको आप देख सकते हो। फिर से यहाँ पर देखिए हमने ग्रीन कलर का फ्रिल लिया हुआ है, इसको सेट करेंगे।
और देखिए हमें हर बार में लेस को अटैच करना है नीट को छुपाते हुए। और इस तरह डबल सिलाई को लगा लेंगे जिससे हमारी लेस अच्छे से सेट हो जाएगी। और यहाँ देखिए फिनिशिंग कर लेंगे। अब हम डोरी लेंगे और इस तरह बीच में डोरी को सेट करेंगे, लटकन को डबल फोल्ड में फोल्ड कर देंगे और अच्छे से मिलाते हुए सिलाई को लगा लेंगे। अब हम इसको पलटकर सीधा कर लेंगे इस तरह से। तो देख सकते हो फ्रेंड्स हमारा कितना सुंदर लुक आया है लटकन का। और इसी तरह से हम दूसरे वाले लटकन को बना लेंगे। तो देखिए इसका लुक देखिए कितना सुंदर लग रहा है। तो यहाँ पर देखिए हमने दोनों लटकन को बना लिया है। अब हम गले में अटैच कर लेंगे। तो हमने ऊपर से ढाई इंच नीचे एक निशान लगाया और उसी निशान पर डोरी को अटैच कर लेंगे। और इसी तरह हम इस साइड भी डोरी को अटैच कर लेंगे। तो फ्रेंड्स अब हम इसका पूरा फाइनल लुक दिखाएंगे। तो फ्रेंड्स देख सकते हो हमारा पूरा फाइनल लुक। तो फ्रेंड्स अगर वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक ज़रूर करना और ज़्यादा से ज़्यादा इसको शेयर करना है। तो फ्रेंड्स सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूलें, सब्सक्राइब ज़रूर करें।